तो हमने जो अभी देखा कि किस तरीके से यह जो लेफ्ट वाला साइड है मेरे लेफ्ट वाला जो साइड है इसमें मैं जो बाते लिख रहा हूं जैसे मैं बोलता हूं मैं ठाता हूं मैं जाता हूं मैं मिलता हूं मैं खेलता हूं मैं डांस करता हूं मैं सोता हूं मैं जाकता हूं मैं उठता हूं मैं बैठता हूं तो यह सारा मेरा एक पैटन तयार हो रहा है क्या पैटन तयार हो रहा है दिमाग में यह पैटन तयार हो रहा है ओके और इस पैटन को मुझे क्या करना पड़ता है प्रांसलेट करना पड़ता है आई इट अगर मैं खाता हूँ तो आई इट और अगर मैं यह कहता हूँ कि मैं दिमाग में है कि मैं खेलता हूँ तो मुझे पता है कि खेंड लेकर मुझे एट ने यूज़ करना है खेंड लेकर मुझे प्ले यूज़ करना है तो मुझे आए के बात क्या करना है फॉरण प्ले कर देना है यहां तक हम बाते समझते हैं बोलते हैं आगे सबसे इंपॉर्ट उटता हूँ तो क्या खेलता हूँ यह अपनी अपनी बात आजाएगे कि मैं उटता हूँ तो कब उटता हूँ नू मैं आगर छे विजय उठता हूँ तो च्छे बज For ने कि हरुपी हार खर तति ह हुट गाएं पोई साथ वजय कोने कौ आठ बजय को नौब जे यह मैं कहता हूँ कि मैं पढ़ाई करता हूँ तो कहा करता हूँ, कब करता हूँ यह उसके अपनी बात रहेगी इसका मतलब यह जो logic वाली बात है यह बात को जितना जादा आप translate करते जाओगे अपने तरीके से समझते जाओगे तो बाते आपके लिए बड़ी आसान हो जाएगी और यहाँ पर आपको compare करना है कि मैं खाता हूँ एक बात है और मैंने खाया दूसरी बात है मैं खेलता हूँ ये बात है और मैंने खेला ये दूसरी बात है मैं जाकता हूँ ये एक बात है, मैं जगा ये दूसरी बात है मैं बोलता हूँ ये एक बात है, मैंने बोला ये दूसरी बात है और इसी बात को हम क्या करते हैं, बड़े पैमाने पर, लार्ज स्केल पर translate करते जाते हैं उतने सारे verbs हम use कर लेते हैं जो हमें पता है और हमें हमारी जो actions होती है जो रोज उमर्णा की जिंदगी में हम जो करते हैं हमारे दोस्त, हमारे घर के लोग, हमारे जान पहिचान वाले जो actions करते हैं उनको लेकर हम बात कर सकते हैं और यही बात मैं आपको समझाना चाहूंगा कि چार वर्ष से सिफ V1 जो हमने यहाँ पर यूज किया है V2 जो हमने यहाँ पर यूज किया है V3 जो हम next वीडियो में यूज करेंगे और V4 जो हम और next वीड़ियो में यूज करेंगे V1, V2, V3 and V4 ये चार टाइप के वर्प्स के साथ जो हम खेलते हैं logically logically जो हम खेलते हैं मैं पूरे बड़े से वीडियो में आपके जरूर बताने वाला हूँ सारी बाते वो जो logically जो हमारा खेलना होता है वही बात हमें grammar की तरफ लेके जाती है फिर हम भोलते हैं कि जब मैं कहता हूँ कि मैं खाता हूँ मिस मैं I eat लिखता हूँ तो automatically मेरे grammar बजाता है simple present tense क्योंकि मैंने subject लिया है और उसके बाद मैंने वह अपका first form लिया है यही बात मैं जब ऐसे कहता हूँ कि I ate तो ate इसका past tense लेने की वेज़े से यह क्या हो गया subject plus v2 हो गया subject plus v2 हो गया so this is very simple यह बहुत आसान है यह अगर आप करके देखोगे तो जरूर आपको अंग्रेजी बड़ी आसान लगने लग जाएगी अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगता है तो जरूर इसे like कीजिए comment कीजिए share कीजिए और subscribe करना इसलिए मत भूलना ताकि नए वीडियो कर दो कर दो